हेलो गाइस क्या आपके पास भी अब स्टॉक की तरफ से स्पॉंसर्शिप का कोई इमेल आया है अगर आया है तो हो जाए साफधान क्योंकि इसकी पूरी जानकारी में आपको देने वाला हूँ कि ये फेक है ये रियल है और क्यों ये छोटे योटूबरς के पास ही आ रहा है तो पूरे वीडिव को ध्यान से दिखेगा और समझेगा कि ये किस तरीके से हमें फसा रहे हैं या नहीं फसा रहे हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइज जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया कि अप स्टॉक की तरफ से इमेल आ रहे हैं बहुत छोटे छोटे यूटूबर्स जिनके पास 10-20 व्यू आ रहे हैं और वो लंबे समय से यूटूब पर काम कर रहे हैं एक साल दो साल या तीन साल और कई बार ऐसे फ्रेशर्स को भी ये मेल आ रहा है कि आप स्पॉंसर्शिप के नाम पे 10-15 रुपे ले लीजे और अप स्टॉक पे आप अपना एकाउंट बनाईए और उसमें हम पैसे डालेंगे हैं और उसके बाद आप उसमें ट्रेडिंग करते हो ये अपना वीडियो बनाईए तो इस तरीके के कुछ वीडियो बनाने के लिए हमें भी कहा गया था और हमारे पास भी कुछ इमेल आया था आपको मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग हापर आउन करके दिखा देता हूँ और आपको तीन से पांच मिनट का एक वीडियो बनाने के लिए बोल रहे हैं और टॉपिक भी वो इसमें आपको बता रहे हैं कि आप किस तरीके से ट्रेड करेंगे तो आप जब ट्रेडिंग करेंगे तो वो ट्रेडिंग करने के दौरान आपको वीडियो बनाना है किस طریقے स्टॉक्स को खरीदना है किस तरीके स्टॉक्स को बेचना है कौन से एक दिन में होते हैं कौन से या दस दिन में होते हैं या आप अपनी मंटजी से कर सकते हो तो basically मैं आपको यहां पर बता दूँ कि इस में आपको बताया गया है कि आपको ट्रेडिंग करते हुए एक वीडियो बनाना है तीन से चार मिनिट का तो उसको बनाने के बाद आपको क्या करना है अपने यूटूब चैनल पर अपलोड करना है तो यहाँ पर जो आपको मैं दिखा दूँ इसको स्कॉल करता हूँ मैंने इनको रिप्लाइ किया था कि आप मुझे इसकी डीटेल बताइए तो यहाँ पर डीटेल इन्होंने जो सेंड किया है उसमें आपको तीन लिंक दिये है पहला लिंक तो दिया है बिडली का आप यहाँ पर देख सकते हो यह जो बिडली का लिंक है ये बड़ा ही खतरनाक लिंक होता है क्योंकि आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको ये वैसे तो अप स्टॉक पे लेके जाएगा लेकि बहुत जादा संभावना होती है कि यहां से ये आपके फोन को पूरी तरीके से हैक कर सकता है आपके फोन की जो जानकारी है वो अपने पा के लिए मेल्स चाहिए तो उसके लिए आप अलग से एक डिवाइस रखिए अपने पास जिसमें आप अलग जीमेल आईडी रखिए और उसको प्रोमोट करिए बिजनिस के लिए ताकि उस पे जो भी मेल आएगा आप उस पे क्लिक कर देते हैं गलती से भी तो भी वो आपक इसके बाद मैं आपको यहाँपर बता दू इनो नहों ने है यहाँ पे रेड में आप देख सकते हो साफ साफ लिखा है कि ट्रेड करने के लिए यह लोग पैसे खुट डालेंगे अपनी तरफ से और आपको यहाँपर बिलकुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है तो यहा मैं अपना जो account है upstock पे बना लिया है और upstock पे बनाने के बाद मैंने इनको screenshot भी share किये थे तो आप यह देख सकते हैं यह वो screenshot है जो मैंने इनको send किये थे अब यहाँ पर जो mail किया है इसका इनको reply देना था 5 से लेके 7 वज़े के बीच में लेकिन यह जो mail आया था अपसे करीब यह कल सुभा 9 वज़े आया था मैंने शाम तक इन लोगों को detail दे दी थी लेकिन इनों का अभी तक कोई reply नहीं आया मेरे पास और मुझे यहां तक यह समझ में आ गया ऐसे बहुत से यूटूबर्स के लिए वीडियो बनाए होए हैं बहुत सारे हमारे जैसे यूटूबर्स ने help करने के लिए कि यह fake होते हैं तो उनको देखने के बाद मुझे यह चीज़ समझ में आई कि यह एक fake है तो मैंने भी सोचा कि अगर सब मेरी मदद कर रहे हैं तो मैं भी औरो की मदद करूँ तो इसमें आप देख सकते हो मैंने पहले लिंक के बारे में आपको बता दिया अब जो बाकी के दो लिंक है वो किस चीज़ के है जो दूसरा link है वो आपको बताता है उसमें कि आप किस तरीके से उसमें account बना सकते हैं और जो तीसरा link है वो उनका up stock का अपना YouTube channel का link है जिस पर आपको वो throughout कर देता है कि आपको stock में किस तरीके से invest करना है किसमें करें किसमें नहीं करें तो basically यहाँ पर अगर आपने up stock पे बना लिया है और मैंने thumbnail पर आपको दिखाया है कि up stock कर रहा है fraud तो यह fraud किस तरीके से कर रहा है यह मैं आपको अभी समझाता हूँ तो देखिए हमने जो किया इसमें अपना account बना लिया अब आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा up stock कर क्या रहा है ऐसे बहुत सारे sponsorship के नाम पर accounts बना रहा है यूटूबर्स से ताकि यूटूबर्स अगर चार पैसे भी कमाते हैं न तो वो भी up stock में invest करें और पैसा कमाने के लालच में वो उसमें गवा बैठें चली थोड़ा फायदा भी हो जाता है लेकिन आप stock के इतने high charges है इतने hidden charges हैं जिसकी वज़े से आपका अगर zero balance भी है तो वो भी deduct होके minus में जाने लगेगा और आपके खिलाफ कारवाई हो सकती है कि आपको इस तरीके से minimum balance को तो maintain करना ही होगा नहीं तो आपके खिलाफ कारवाई हो सकती है आपके account के खिलाफ या आपके जो आप loan के लिए apply करने जाएंगे तो उसके points भी वहाँ पर गिर सकते हैं तो यहाँ पर इस चीज को आपको ध्यान रखना है कि यह अब छोटे यूटूबर्स को ही क्यों भेजा जा रहा है यह एक सवाल बहुत सारे यूटूबर्स के मन में आया कि 10-20 view आने के बावजूद भी हमें यह इस तरीके के sponsorship मिल रहे हैं यह तो बहुत खुशी होने के बात है इवन मैं आपको बता दूँ बहुत लंबे समय से मैं यहाँ पर यूटूब पर काम कर रहा हूँ तो यहाँ पर एक चीज तो समझ में आ गई है जिसके views जादा आते हैं उसको value जादा दी जाती है अब हमें कैसे पता चला कि यह जो upstock का जो आपका पास mail आया है यह fraud है अब यहाँ पर मैं आपको कुछ बाते बताऊंगा जो बहुत जरूरी है देखो आपको सबसे पहले तो important यह बात हो गई है कि आपके चल पर views अच्छे आ रहे हों और इस तरीके से normal आ रहे हैं और आपके 10-25 भी आ रहे हैं और उस तरीके से यहाँ पर आपके पास mail आता है कि आपको यहाँ पर sponsorship करनी है तो आप strict हो जाईए और साथान हो जाईए कि आपको यह fraud के लिए कर रहे है तो यहाँ पर आप एक बात हो गई आप अज स्टॉक पर कोई account बना तो है नीरा आप यूटूबर से ही account बनवाया जा रहे है ठीक है अब आप account बनाएंगे तो उसो maintain भी करेंगे अगर आपको कोई clear amount बता रहा है कि हम आपको इतना रुपे देंगे वीडियो बनाईए समझ जाईए कि वो fake है ठीक है तो यहाँ पर आती है bargaining की बात तो अब यह bargaining नहीं हुई यहाँ पर ठीक है और तीसरी बात मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको पास reply नहीं आ रहा है आपने किसी के पास mail किया है वहाँ से reply नहीं आया है और duration आपकी आप stock के account बनाने के बाद आपको तीन दिन का वक्त लग सकता है verification के लिए लेकिन इनके mail में साफ साफ लिखा होता है दो दिन में ही आपको वीडियो बना के उन्हें link भेजना होता है अगर उन्हें पसंद आता है तो वो payment करेंगे अगर वो आपके mail का reply ही नहीं करें तो obviously वो fraud ही है तो ये तीन पैचान है इनकी कि किस तरीके से आप एक fraud mail को पैचान सकते हैं अपने account को safe रखने के लिए मैंने starting में आपको बता दिया है कि अपना जो business Gmail है उसको अलग device में operate करिए ताकि उससे आपके YouTube चैनल की help पर कोई असर ना पड़े और अगर guys अगर आप इस तरीके के email के जासे में आ चुके हैं और आपने आप stock पे अपना account बना लिया है तो आपको बिल्कुल भी tension लेने के दरूरत नहीं है और आपको मैं यहाँ पर बता दूँ के किस तरीके से आप stock से अपने account को completely delete कर देना है खतम कर देना है मतलब उसको close कर देना है ताकि आपको कोई minimum charge ना लगे और आपका जो पैसा है आपके bank account में save रहे तो उमीद है हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो हमारी वीडियो को like करे, comment करे, subscribe करे और ऐसे बहुत सारे यूटूबर्स जो छोटे चोटे यूटूबर्स है उनको इस तरीके से fraud बचाने में मेरा योगदान करे और साथ दे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिंग जै भारत